हेलो फ्रेंड्स देखिए हमने आज कबाब बनाया है अगर आपको मेरी रेश भी अच्छी लगे तो इसको लाइक करिएगा और चैनल को सस्क्राइब करिएगा आज हम काले चनी के कबाब बनाएंगे यह दो कटोरी मेरे चने हैं अगर वेट से बोलेंगे तो यह 200 ग्राम है 250 ग्राम है अब इसको हम विगो दे रहे हैं इसको 8 घंटे के लिए विगो देना है कि जिससे यह चने कुब अच्छी तरह से पूल जाए जितना चना है उसका कटोरी जैसे मेरी चना था तो हमको इसमें चार कटोरी पानी डाल देना है कि जिससे यह खुब अच्छी तरह से पूल जाए है अब इसको हमको कूकर में डाल देना है अब हमको एक ग्लासिस में पानी डाल देना है और थोड़ा सा हला नमक डाल देंगे अब इसको हमको गैस पर चड़ा देना है चन्ने के बाद अब इसको फिर सिम कर देंगे फिर दो सीटी की बात बिल्कुल इसको दार देना है एक सीटी आ जाए बस मेरे चन्ने बहुत अच्छी तरह से उबल चुके हैं उसको तबाख के देख लेता है चेक कर लेता है यह देखिए कि अच्छे गल्ड़े है और अब हमको सबसे पहल यह बड़ी इसल जेरा चयंगे आपा निने निकाल ग al लाधा। इसको चला लेना है देखिए मेरा यह अच्छी तरह से चना पिश चुका है बहुत मुलाएं पिश चुका है इसी तरह सारे चने को हमको चला लेना है इसको हम बढ़तने देखिए मेरा यह बहुत अच्छी तरह से पिश चुका है अब इसके अंदर हमको हींग डाल देना है य कि मेरा छोटा चम्मच है इससे आधा चम्मच जरा मसाला हो गया ये खड़ा जीरा है हल्दी है आधी चम्मच और ये मिर्चा भी आधे चम्मच अगर आप तीखा खाते हूं तो ज्यादा ले लिजेगा अनमग जो है अपने स्वाद अनुसार डालिएगा दो मीडियम साइज अगर मेरे प्याज है इसको मैंने फोटे छोटे से काटी जाए उसको मिला लेना है और ये पूदीना है फुलिणा डाल दी जेगा तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है अब सब स्वीच तरह से हमको मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से विक्स हो चुका है इसा विसमी डाल नमसाले अब इसको क्या करना है थोड़ा साहत में ऑईल लगा लेना है और फिर इसकी गुल-गोल ऐसी तरके टिक्या बना लेना इसी तरह हमको सारे पीसेज, तैयार हो चुकी है, अब इसमें हम अपने कड़ाई में मस्टर्ड आइल डाल दे रहे हैं, मस्टर्ड आइल में बहुत ही अच्छा इसका टेश्ट आता है, इसको गरम कर दें, कड़िया गरम हो जड़ा सा, बुमनेट के लिए, तेल को हिला दिया है हमने, के डाल दे रहे हैं, अब ये एक साइड जिसको हमको पलटके, जुसरे साइड के लिए देखिए, ऐसा अलका गोल्डन कलर हो जाए, जिसको पलट लेना है, भी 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 करके तको, मेरी दोनों द्रख से अच्छी तरा से सिख शुकी है ये, अब इसको हमको निकाल लेना है, मेरी देखिए, सारे देखिए हैं, मेरी अच्छी तरा से हो चुके हैं, अब इसको चलिए सर्व करते हैं,